केशव देव मौर्य से यूपी चुनाव में हुई हार को लेकर और स्वामी प्रसाद मौर्य पर की गई चर्चा को लेकर हमारे संवाददाता शिवसागर चौहान ने उनसे खास बातचीत की है, आपको दिखाते हैं।
इस वक्त मौजूद है हमारे साथ महान दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष केशवदेव मौर्य जी। इनका जो पार्टी है महान दल, उनका समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन था। आपने बहुत सारी चीज़ों में सवाल उठाया था, गठबंधन से पहले भी, गठबंधन के वक्त भी, और जब चुनाव उस वक्त हो रहा था आपने तमाम चीज़ें उठाई थी। क्या वो चीज़ें हैं जो हार का प्रमुख कारण, चूंकि आपने तमाम तरह के सवाल थे, क्या एक एक बिंदु हमें प्रकाश डालिए सर?
नहीं, मैंने कोई सवाल पहले नहीं उठाए थे और न बाद में उठाए थे। हाँ, हार की समीक्षा जो होती है हर आदमी अपने अलग अलग तरीके से करता है और समाजवादी पार्टी भी हार की समीक्षा करेगी। लेकिन मैंने जो समीक्षा की हार की महान दल की तरफ से, मुझे सबसे बड़ा प्रमुख कारण लगा कि महान दल का जो वोट था, जो शाक्य सैनिक कुशवाहा मौर्य पूरे प्रदेश में वोट है, वो समाजवादी पार्टी को नहीं जा पाया। मैं महान दल की तरफ से उस वोट को समाजवादी पार्टी गठबंधन में नहीं दिला पाया मैं, और इसलिए नहीं दिला पाया कि प्रत्याशियों ने, समाजवादी पार्टी गठबंधन के प्रत्याशियों ने उस वोट की अहमियत को नहीं समझा, महान दल का इस्तेमाल नहीं किया।
बिल्कुल, आपने स्वामी प्रसाद मौर्य को लेकर भी कहा है, बयान दिया है कि वो प्लांटेड व्यक्ति हैं, क्या कुछ कहना चाहेंगे इस पर?
नहीं, मैं ये नहीं कहना चाहता और न मैंने इस तरह की कोई बात की, लेकिन मेरा कहना था कि स्वामी प्रसाद मौर्य जी के आने के पहले महान दल का इस्तेमाल हो रहा था और महान दल का तवज्जो महान समाजवादी पार्टी गठबंधन के प्रत्याशी दे रहे थे, लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य के आने के बाद वो बेफिक्र हो गए कि अब शाक्य सैनिक कुशवाहा मौर्य समाज हमारा कहीं नहीं जाएगा और ये वो ये वोट बड़े आसानी से मिल जाएगा, इसलिए उन्होंने महान दल को छोड़ दिया और महान दल पे तवज्जो नहीं दिया, महान दल के उस वोट पर फोकस नहीं किया।
सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के जो ओम प्रकाश राजभर जी हैं, उनका कहना था कि पहले चरण से वो जान गए थे कि गठबंधन हार रहा है, तो क्या उनके लिए क्या कहेंगे? कुछ लोग उनको भी कह रहे हैं कि वो भी प्लांटेड व्यक्ति हैं, जैसा कि आप स्वामी प्रसाद मौर्य पे कह रहे थे।
नहीं, मैंने किसी को प्लांटेड व्यक्ति नहीं कहा और न मैं ओम प्रकाश राजभर जी को प्लांटेड व्यक्ति कह रहा हूँ, लेकिन हो सकता है वो बहुत बुद्धिमान हो जिन्हें पहले ही चरण से पता लग गया हो, लेकिन मैं या ज्योतिषी हूँ, लेकिन ना मैं ज्योतिषी हूँ और ना मुझे पहले से पता था। हाँ, मैं एक सतर्कता चाहता था, मैं ये चाहता था कि हम ओवर कॉन्फिडेंस में ना आए, हम जमीनी स्तर पर लड़ाई लड़ते रहें और जो हमारे पास वोट है उसे लेने का अधिक से अधिक प्रयास करें। लेकिन जो प्रयास कमजोर हुआ उस प्रयास पर हम फोकस करना चाहते थे कि प्रयास मजबूती से हो, जिससे समाजवादी पार्टी गठबंधन को अधिक से अधिक वोट मिले। समाज को प्रत्याशी नहीं बनाया गया, किसी पार्टी ने नहीं बनाया, लेकिन जब समाजवादी पार्टी की तरफ से मेरे बेटे को टिकट दिया गया तो उस समय भाजपा ने भी शाक्य प्रत्याशी उतारा, मौर्य प्रत्याशी उतारा और बसपा ने भी, और केवल हराने के लिए उतारा। उसका नतीजा रहा कि दोनों सपा और बसपा, भाजपा और बसपा ने मिलकर समाजवादी पार्टी महादल गठबंधन प्रत्याशी प्रकाश भैया को हराने का काम किया और वो हराने में सफल भी हुए।
अब ये समाजवादी पार्टी की बात करें तो क्या आप अभी हार के बाद भी, या यूँ कहें कि समाजवादी पार्टी की इस बार के चुनाव के लिए आप क्या कहेंगे पहले तो?
देखिए, चुनाव कुछ नहीं कहेंगे, चुनाव तो होते रहते हैं। हाँ, हम जितना मेहनत कर सकते थे उतना हम नहीं कर पाए और भारतीय जनता पार्टी षड्यंत्र भी कर रही थी। चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी ने आ, जो अंतिम प्रकाशन होता है वोटर लिस्ट के, उसमें हर बूथ पर 200-500 वोट उन्होंने कटवाए, उस पर हम लोगों ने ध्यान नहीं दिया। और दूसरा मुख्य कारण था कि प्रशासन, प्रशासन हम लोगों के ऊपर मुकदमे दर्ज कर रहा था और भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों उनके समर्थकों को छूट दे रहा था। तो कई कई बेईमानियां हम लोगों के साथ हुई, लेकिन उसके बावजूद हम चुनाव जीत सकते थे क्योंकि भारतीय जनता पार्टी से लोग नाराज थे। बहुजन समाज पार्टी का वोट भाजपा में शिफ्ट हुआ, उसके बावजूद हम चुनाव जीत सकते थे अगर हम अपने वोट पर फोकस करते। लेकिन हम चुनाव ओवर कॉन्फिडेंस हो गया हमको कि हम चुनाव जीत चुके हैं, इसलिए हमने उतना मेहनत नहीं किया।
क्या आप हार के बाद भी गठबंधन के साथ हैं समाजवादी पार्टी?
हाँ, बिल्कुल हैं, बेशक हैं, कहीं जाने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता क्योंकि हमारी और अखिलेश यादव जी की विचारधारा एक जैसी है। हम सभी दलित पिछड़े अल्पसंख्यक समाज को न्याय दिलाना चाहते हैं, उनका हक अधिकार दिलाना चाहते हैं, इसलिए कहीं जाने का सवाल ही नहीं उठता। उससे बेहतर विकल्प मेरे पास है भी नहीं कि मैं और विचार कर सकूं। भारतीय जनता पार्टी में मैं जा नहीं सकता, उससे हमारी राजनीतिक सोच मिलती नहीं।
बिल्कुल, तो ये थे हमारे साथ महान दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष केशव देव मौर्य जी, जिनका साफ तौर से कहना है कि क्योंकि समाजवादी पार्टी को छोड़ करके इसलिए नहीं जाएंगे क्योंकि उनकी विचारधारा एक है, भारतीय जनता पार्टी से उनकी कोई विचारधारा नहीं मिलती। Shivsagar Chauhan, K Knews, Lucknow.